ओके एवरीवन, लास्ट टाइम आप लोगों को क्लास टेन के स्टूडेंट लोग आप लोगों को जो क्वेश्चन नंबर टेन से लेकर के फिफ्टीन तक का सारा इक्वेशन दिखा दिए थे, ठीक है। अब आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेकर के बाकी टोटल दिखा देते हैं कि उसका इक्वेशन कैसे बनेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहता है कि if A B, A B and P are three collinear points. अब यहाँ पे एक वर्ड है कोलिनियर पॉइंट्स, पहले इस वर्ड को समझ लीजिए। कोलिनियर का मतलब होता है कि अगर कोई भी तीन या तीन से ज़्यादा पॉइंट किसी एक ही लाइन के ऊपर हो, जैसे इसमें देखिए एक दो तीन और चार पॉइंट ले लेते हैं, मान लीजिए ए बी सी और डी, तो हम लोग कहेंगे कि ए बी सी डी एक कोलिनियर पॉइंट है, यानी ये पूरा आपका क्या है, एक ही लाइन के ऊपर है। अगर कोई भी आ, आ, तीन या तीन से ज़्यादा पॉइंट जो होता है एक ही लाइन के ऊपर हो तो उसको हम लोग कोलिनियर पॉइंट कहते हैं, ठीक है। तब देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है if A B and P are three collinear points, B lying between A and P, B जो है वो ए और पी के बीच में कहीं पर है। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका सिक्सटीन है। तो एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये ए ये पी और बोलता है बीच में कहीं पे बी है, तो बी ले लेते हैं, ठीक है। आगे कहता है P such that A B equal to six centimetre, यहां से यहां तक सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है। आगे फिर कहता है such that A B six centimetre and A B into A P, A B into A P equal to B P square, ठीक है। तब कहता है हमको कि prove that A B square plus A P square, हमको प्रूफ करना है A B square plus A P square equal to B P square. ये चीज हमको बोला गया है कि प्रूफ कर थ्री बी पी स्क्वायर के बराबर होगा, इसको प्रूफ करके दिखाइए, ठीक है। तो देखिए इसको प्रूफ अगर करने के लिए चलते हैं तो जरा ध्यान से देखिएगा। हम लोग को क्या दिया हुआ है, ए बी छः दिया हुआ है, तो बी पी हम लोग एक्स मान लेते हैं, ये एक्स सेंटीमीटर, तो let B P equal to x centimetre there और सिंस ए बी कितना दिया हुआ है मेरा सिक्स सेंटीमीटर, देयरफॉर ए पी कितना हो जाएगा मेरा एक्स प्लस सिक्स सेंटीमीटर। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या दिया हुआ है मेरा, मेरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि A B into A P equal to B P का स्क्वायर, ठीक है, ये वाला चीज दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, अब इसका इक्वेशन इसमें वैल्यू को पुट करके देखते हैं, ठीक है। अगर इसमें वैल्यू को पुट करके देखें तो ए बी वैल्यू है मेरा सिक्स, ए पी हम लोग का है एक्स प्लस सिक्स और बी पी है तुम्हारा जाके एक्स, तो एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा हम लोग का six x plus thirty six equal to x square, x square minus six x minus thirty six equal to zero. गौर से देखिए यहाँ पर हम लोग को इक्वेशन मिल गया, इक्वेशन मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। इस इक्वेशन को आप लोग सॉल्व कर लीजिए, ये फैक्टराइज नहीं होगा तो आप लोग यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज कर लीजिएगा, minus B plus minus root over D by two A वाला, इसको यूज करिएगा। माइनस वाले को छोड़ दीजिएगा क्योंकि लेंथ कभी भी माइनस नहीं हो सकता है। उसके बाद जो एक्स का वैल्यू आएगा वो एक्स का वैल्यू क्या होगा, बीपी का वैल्यू हमको मिल जाएगा। जब बीपी का वैल्यू मिल जाएगा तो इस वाले इक्वेशन में जो प्रूफ करना है हम लोग एलएचएस अलग लेके चलिएगा, ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करिएगा और इसको आरएचएस को अलग सिंप्लीफाई करिएगा, यानी एक्स का वैल्यू निकाल करके एलएचएस वाले में पुट कर दीजिएगा, ठीक है। एबी का वैल्यू ऑलरेडी छः है, एपी का वैल्यू आप लोग का एक्स का वैल्यू निकाल देंगे तो छः जोड़ देंगे तो पता चल जाएगा हम लोग को। एलएचएस को अलग सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, आरएचएस को अलग सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, दोनों सेम हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा L H S equal to R H S. ये था क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का फुल एक्सप्लेनेशन, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ए कहता है, if a car increase its speed by 10 kilometer per hour then it takes 36 minutes less to cover a distance of 72 kilometer, find the original speed of the car. देखिए जब ऐसा हो ना तो हम एक काम करते हैं, मान लेते हैं 17 का ए, ठीक है, हम मान लेते हैं let speed of car equal to x kilometre per hour. ध्यान दीजिएगा एक बात यहाँ पर, हम असल में क्या कर रहे हैं, आप लोग को सिर्फ इक्वेशन ला करके दे दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमको पता है इक्वेशन के बाद आप लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं, तो हम बस इक्वेशन सिंप्लीफाई करके आप लोग को दे रहे हैं। इक्वेशन के बाद आप लोग खुद से बना लीजिए ताकि आप भी थोड़ा मेहनत करें, आप भी उस चीज़ को सीख सकें, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को ना इक्वेशन में ही प्रॉब्लम होता है, उनको इक्वेशन ही समझ में नहीं आता है कि कैसे बनाए, तो हम वही आप लोग को सिखा रहे हैं। तो मान लिए कि इसका स्पीड कितना है, अब चूंकि डिस्टेंस मेरा कितना दिया हुआ है 72 किलोमीटर, तो उसको टाइम कितना लगेगा, ध्यान से देखना, उसको टी वन यानी फर्स्ट टाइम कितना लगेगा, डिस्टेंस बाय स्पीड होता है हम लोगों का, इतना टाइम लगेगा उसको, ठीक है। अब लेकिन कहता है कि वो स्पीड कितना इंक्रीज कर रहा है, दस, तो नया स्पीड उसका कितना होगा, दस किलोमीटर पर आवर स्पीड बढ़ा दिया तो न्यू स्पीड कितना होगा, न्यू स्पीड हो जाएगा x plus ten kilometre per hour. तब इसको टाइम कितना लगेगा, Seventy two by x plus ten, इतना आवर लगेगा। लेकिन क्वेश्चन में ये लाइन मेंशन किया गया है कि उसको कितना कम लगता है, थर्टी सिक्स आवर। ध्यान देना, पहले जब चला रहा था तो उसको इतना टाइम लगा, दूसरी बार जब चला रहा है तो इतना टाइम लगा, इसमें उसको छत्तीस मिनट बच रहा है, तो छत्तीस मिनट बच रहा है मतलब ये वाला टाइम आपका क्या होगा, तो इस हिसाब से अगर देखने चले छत्तीस मिनट उसका बच रहा है, यानी इसमें कम टाइम लगा, तो ज़्यादा में कम को माइनस करते हैं, यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पहली बार में जितना उसको टाइम लगा था उसमें अगर हम दूसरा बार जितना टाइम मिला इसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो कितना मिनट बच रहा है उसका, छत्तीस मिनट बच रहा है, छत्तीस मिनट। तो छत्तीस मिनट चूंकि आवर में यहाँ पे मेरा कैलकुलेटर है तो छत्तीस मिनट मतलब कितना हो गया, thirty six by sixty hour. तो टी वन मेरा कितना है, seventy two by x minus seventy two by x plus ten equal to thirty six by sixty. अब आपको ये क्वेश्चन सिंप्लीफाई खाली कर लेना, हम इक्वेशन तक ला देते हैं ताकि आगे आप लोगों को दिक्कत ना हो। तो ये आपका सेवेंटी टू को चाहे तो कॉमन कर सकते हैं, सेवेंटी टू को कॉमन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ हो गया one by x minus one by x plus ten, यहाँ पर थर्टी सिक्स बाय सिक्सटी, तो छत्तीस दूना बहत्तर, तो वन बाय एलसीएम ले लीजिए, x plus ten, x plus ten minus x by x x plus ten equal to, ये टू यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो वन ट्वेंटी, ठीक है। तो ऊपर से एक्स और एक्स खत्म, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, तो इधर हो गया मेरा बारह सौ और उधर ये चला जाएगा तो अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो मेरा हो जाएगा x square plus x ten x, यानी इक्वेशन हमको मिला x square plus ten x minus twelve hundred equal to zero. अब आप लोग इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अब इस, इस इक्वेशन को आप लोग इजीली सॉल्व कर लीजिए। देखिए कुछ किए नहीं है, सिंपल क्या किया हम क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर देते हैं। पहले मान लीजिए उसका स्पीड एक्स है, उसका पहला डिस्टेंस कितना दिया है सेवेंटी टू किलोमीटर। पहले बार में उसको कितना टाइम लगा, तो डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, डिस्टेंस सेवेंटी टू और टाइम हो गया आपका एक्स आवर, सॉरी स्पीड हो गया इतना, तो यार इतना आवर लगेगा इसको। सेकेंड टाइम जब स्पीड बढ़ गया तो उसको कितना टाइम लगेगा इतना। अब कहता है कि छत्तीस मिनट उसको कम लग रहा है, यानी अगर पहला टाइम में दूसरा टाइम को माइनस करेंगे तो कितना उसका हो रहा है छत्तीस मिनट उसको कम लग रहा है, तो उसको आवर में बदल दिए।
और इक्वेशन आ गया मेरा। अब इसको हम सिंप्लीफाई किए, मेरा इक्वेशन आ रहा है x square plus ten x minus twelve hundred. अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। हाँ ध्यान रखिएगा, अगर स्पीड माइनस में आ रहा है, चूंकि इसको सिंप्लीफाई करिएगा तो दो को वैल्यू आएगा, तो अगर माइनस में जो वाला स्पीड आएगा उसको इग्नोर करिएगा, क्योंकि speed can't be in negative, can't in the negative, वो कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये था 17 का ए। अब 17 का बी देखते हैं। 17 का बी कहता है An express train make a run of twenty-four, uh, two thou-, two hundred and forty kilometer at a certain speed. Another train whose speed is 12 kilometer per hour less than an hour longer to make the same trip. Find the speed of the car. F-, find the speed of a express train. चलिए तब इसको देखते हैं। इसमें कहता है कि डिस्टेंस हम लोगों का कितना दिया हुआ है, 240 किलोमीटर। तो डिश एक काम करते हैं, इधर से लिखते हैं, डिस्टेंस इक्वल टू 240 किलोमीटर हम लोगों का दिया हुआ है, ठीक है। और तो मान लेते हैं ना कि जो आपका ये है, तो मतलब स्पीड होगा एक्सप्रेस ट्रेन का, तो let speed of express train, इसको एक्स मान लेते हैं, हम थोड़ा हैंड राइटिंग सुधारने की कोशिश करते हैं, इसको मान लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आवर, तो उसको टाइम कितना लगेगा, therefore time equal to time होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, तो 240 बाय एक्स इतना आवर लगेगा उसको पहुंचने में एक्सप्रेस ट्रेन के लिए, ठीक है। फिर कहता है अब देखो जो दूसरा ट्रेन है उसका स्पीड कितना होगा, क्योंकि इसका 10 किलोमीटर कम है, तो स्पीड ऑफ सेकेंड ट्रेन या another train equal to x minus 10 kilometre per hour, ठीक है। तब कहता है कि तो फिर इस हिसाब से अगर देखने चले तो इसको टाइम कितना लगेगा, क्योंकि सेम ही जगह है तो इसको टाइम लगेगा, इसको टाइम 1, इसको टाइम 2, तो इसको लगेगा तुम्हारा two zero by x minus ten, इतना आवर लगेगा इसको। अब इसमें क्वेश्चन में मेंशन किया गया है कि तुम्हारा जाके कहाँ गया, takes an hour longer to make the same trip, यानी ये एक घंटा ज़्यादा लेता है, ठीक है। एक घंटा अगर ज़्यादा लेता है पहुंचने में तो इस बार ये ज़्यादा ले रहा है, तो टू, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसमें टाइम 2 में अगर हम टाइम वन को माइनस करेंगे तो हमको कितना मिलेगा, एक घंटा के बराबर। क्योंकि ई ज़्यादा ले रहा है इसलिए इसको पहले रखें। तो टाइम टू टू कितना है, two four zero by x minus ten minus two four zero by x equal to one. Two four zero को कॉमन करके उधर ले जाएंगे तो two four zero one by x minus ten minus one by x, तो ये इक्वल टू वन। तो हम लोगों को इसको यहीं पे फिर या फिर रहने देते हैं, टू फोर जीरो देखते हैं, टू फोर जीरो और यहाँ एलसीएम लेने के लिए चलेंगे तो मेरा हो जाएगा x minus x plus ten by x x minus ten equal to one. यहाँ पे एक्स और एक्स कैंसिल, तो ऊपर ऊपर cross multiplication two four double zero equal to इसको उधर ले जाइए तो x square minus ten x उठा के इधर, तो x square minus ten x minus two four double zero equal to zero. ठीक है, फिर से हम लोगों का इक्वेशन मिल गया। हम लोग का इक्वेशन कितना मिल रहा है हम लोगों का, x square, just one minute, ये क्वेश्चन में ट्वेल्व आवर था, उसका स्पीड जो है ट्वेल्व है, सॉरी अचानक से मेरा नज़र पड़ा, उसका बारह किलोमीटर का ज़्यादा का हिसाब है, तो ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी फोर करेंगे, यहाँ पर इक्वेशन मेरा गलत हो जाएगा नहीं तो, तो मेरा हो जाएगा ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करके two eight eight zero equal to x square minus twelve x, तो हमको मिला x square minus twelve x minus two eight eight zero equal to zero. अब आप इसको फैक्टराइज कर लीजिए, ठीक है, फैक्टराइज कर लीजिए, आप लोग का आंसर आ जाएगा। अगर आपको फैक्टराइज करने में दिक्कत हो रहा है तो ऐसे हम बता देते हैं, इसका फैक्टराइजेशन दो होगा, एक होगा माइनस सिक्सटी एक्स और एक होगा प्लस फोर्टी एट एक्स। अब आप इसको इजीली फैक्टराइज कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बी, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बी था। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सी देखते हैं हम लोग। देखिए इसमें भी एकदम same to same question number seventeen A में जैसे बोला गया सेम टू सेम वही है, कोई चेंजेस नहीं है इसमें। बस आपको ध्यान रखना होगा कि किसको किसमें माइनस करना है, क्योंकि ज़्यादा टाइम कौन ले रहा था, टी टू, इसलिए टी टू में टी वन को माइनस किए, जबकि पिछला वाला में टी वन मेरा ज़्यादा था इसलिए टी वन में टी टू को माइनस किए थे। ये ध्यान रखिएगा, बड़े में छोटे को माइनस किया जाता है, ये हमेशा ध्यान रखिए।
चलिए अगला क्वेश्चन है इसका C, a mail train takes two hour less than a passenger train is cover one nine two kilometre if the speed of the mail train is sixty kilometre per hour more than that the passenger train, find the speed of the passenger train. ठीक है, अब देखो यहाँ भी सेम टू सेम कहानी है। बोलता है डिस्टेंस दिया हुआ है सेवनटीन का सी, हमको डिस्टेंस कितना दिया हुआ है one ninety two kilometre. Question हमेशा दो बार चेक करिए, नहीं तो हमेशा गलती हो जाता है। ठीक है, तो उसके आगे दिया हुआ है तो इतना डिस्टेंस दिया हुआ है। मान लो कि पैसेंजर ट्रेन का जो है स्पीड एक्स है, let passenger train speed equal to x kilometre per hour, तो ये टाइम कितना लेगा, टी वन ले लेते हैं इसको, ये हो जाएगा डिस्टेंस बाय स्पीड, इतना आवर लेगा। इस हिसाब से अगर देखने चले तो जो दूसरा वाला ट्रेन है उसका स्पीड कितना हो जाएगा, आ, उसका हो जाएगा एक्स प्लस सिक्सटीन, क्योंकि सोलह किलोमीटर ज़्यादा है। तो speed of other train equal to x plus sixteen, तो इसका टाइम कितना लेगा, ये लेगा इतना ही distance by x plus sixteen, इतना आवर। अब आगे क्वेश्चन कहता है कितना ज़्यादा या कम ले रहा है ये, तो बोलता है कि a mail train take two hour less, ठीक है, पैसेंजर ट्रेन टू कवर इतना किलोमीटर। अब बोलता है मेल ट्रेन जो है वो तुम्हारा जाके दो घंटा कम लेता है, ठीक है, तो मेल ट्रेन दो घंटा कम लेता है, यानी कि ज़्यादा कौन ले रहा है, passenger train. According to question ये मेल ट्रेन है, ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये चूंकि ज़्यादा ले रहा है इसलिए T one minus T two, कितना घंटा ज़्यादा ले रहा है ये, तो ये ले रहा है आपका, अ, दो घंटा ज़्यादा, सो, तो टू our less, ठीक है। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये हो जाएगा one nine two by x minus one nine two by x plus sixteen equal to two, तो one nine two common, one by x minus one by x plus sixteen equal to two, two से इसको कटाइए तो नौ नाइन्टी सिक्स, यहाँ एलसीएम ले लेंगे तो हम लोग का हो जाएगा x plus sixteen minus x by x bracket में x plus sixteen equal to one ninety six. यहाँ एक्स और एक्स खत्म हो गया। अब अगर आप मल्टीप्लाई कर लीजिए नाइन्टी सिक्स इंटू सिक्सटीन अगर करने के लिए हम लोग चलते हैं तो आपका हो जाएगा थ्री जीरो सेवन टू, तो ऊपर हो गया मेरा थ्री जीरो सेवन टू और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन साथ में कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा इधर मेरा x square plus sixteen x, तो x square plus sixteen x minus three zero seven two equal to zero. Equation आ गया हम लोगों का। अब आप लोग इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। I think हम कहीं पे मिस्टेक कर रहे हैं क्या? हाँ, हम गलती कर दिए मल्टीप्लिकेशन में। नाइन्टी सिक्स इंटू सिक्सटीन, तीस तीन छः, one five three six, sorry one five three six, one five three six, ठीक है। ये हम लोगों का इक्वेशन आ गया वन फाइव थ्री सिक्स। तो हम लोगों का ये इक्वेशन आ गया। अब आप लोग इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। अगर इसको फैक्टराइजेशन आप जानते हैं, फैक्टराइजेशन कर लीजिए। अगर इसको फैक्टराइज करेंगे तो इधर है आपका वन फाइव थ्री सिक्स, इधर है सिक्सटीन, तो ये आपका फैक्टराइज हो जाएगा। एक इसका दो फैक्टर होगा, एक होगा फोर्टी एट एक्स और एक फैक्टर हो जाएगा आपका माइनस थर्टी टू एक्स, ठीक है। आपका दो फैक्टर बता दिया, अब आप लोग इसको फैक्टराइज कर लीजिए, ठीक है। बाकी इसके आगे का बना लीजिए खुद से। ये था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन का सी। अब सेवनटीन का डी देखते हैं। सेवनटीन का डी का अगर बात करें तो इसमें कहता है, इसमें भी सेम ही क्वेश्चन होगा। The distance by road between the two town A and B is 260 kilometer, by rail it is 208 kilometer. A car travel at the speed of x kilometer per hour and a train travel faster by 16 kilometer per hour. Calculate the time taken by the car to reach town B from A in term of x, and the, uh, number 2 is the time taken by the train to reach town B from A in term of x. If the train takes 2 hours less than the car, obtain the equation and obtain an equation in x, solve it to find the speed of train. चलिए इसको बना करके देखते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन लग रहा है। तो सबसे पहले देखो ए और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है बाय रोड, तो सेवनटीन डी distance by road 216 kilometre हम लोग का दिया हुआ है, ठीक है। डिस्टेंस बाय रोड हम लोग का 216 किलोमीटर दिया हुआ है, और अगर बाय ट्रेन का बात करें, डिस्टेंस बाय ट्रेन का अगर बात करें तो 208 किलोमीटर का दिया हुआ है, ठीक है। अब आगे कहता है कि, अ, तो एक काम करो, तो ऐसे में मान लेते हैं कि कार का जो स्पीड है, let speed of car equal to x kilometre per hour, तो देयरफॉर स्पीड ऑफ ट्रेन, चूंकि 16 किलोमीटर ज़्यादा उसका स्पीड है, तो ये हो गया मेरा 16 kilometre, x plus 16 kilometre per hour, ठीक है। अब कहता है इसमें तो दो, आ, अगर टाइम का भी निकाल ही लेते हैं दोनों का, तो time taken by, time taken by car, car कितना लेगा, तो 216 बाय एक्स इतना आवर, और टाइम टेकन बाय ट्रेन हो जाएगा मेरा 208 बाय एक्स प्लस 60 इतना आवर, ठीक है। दोनों का टाइम भी मेरा निकल गया। अब आगे क्वेश्चन में एक लाइन पढ़ लीजिए, क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि डिस्टेंस दिया हुआ है रेल इतना, अ कार ट्रैवल इतना kilo, calculate a time, uh, so and the car travel x kilometre, a train travel fast 16 kilometre, calculate train taken by इतना, ठीक है। अब देखिए लास्ट में लिखा है if the train takes 2 hour less, train क्या हो रहा है कि 2 घंटा कम ले रहा है, ठीक है। ट्रेन तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो ज्यादा कौन ले रहा है, कार ले रहा है, तो कार का टाइम 216 बाय एक्स में ट्रेन का टाइम घट जाएगा मेरा, इक्वल टू कितना घंटा टाइम ले रहा है भाई, तो 2 घंटा एक्स्ट्रा ले रहा है, ठीक है। अब आपको ये वाला इक्वेशन को सिंप्लीफाई करना है, एक बार फिर से ध्यान से देखो। कहता है कि कार जो है वो 2 घंटा ज़्यादा ले रहा है ट्रेन के कंपैरिजन में, तो कार को हम, कार का इस टाइम में हम लोग ट्रेन का टाइम को माइनस कर दिए, तो 2 आवर मेरा निकल गया। अब इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करिए, सिंप्लीफाई करके देखिए कितना आता है। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन 216 x plus sixteen minus x दो सौ आठ by x x plus sixteen equal to two.
तो दो सौ सोलह x plus two hundred and sixteen and sixteen को अगर मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं तो ये आपका आ रहा है, हम डायरेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, ये आपका आ रहा है three four five six, three four five six minus two hundred and eight x by x square plus sixteen x equal to two. तो दो सौ सो, आ, उधर सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, हम लोग का बचेगा एट एक्स, दो सौ सोलह और दो सौ आठ, तो eight x plus three four five six equal to two x square plus thirty two x, सबको एक साइड, तो two x square plus thirty two x minus eight x minus three four five six equal to zero. तो सब्ट्रैक्ट करिए, two x square plus twenty four x minus three four five six equal to zero. Two common हो रहा है, टू कॉमन कर लीजिए तो हमको मिलेगा एक्स स्क्वायर। एक काम करते हैं, हम ऊपर साफ कर देते हैं, साइड में उतना दिख नहीं रहा है। तो two x square plus twenty four x minus three four five six equal to zero. Two common कर लीजिए और कटा दीजिए, तो एक्स स्क्वायर टू कॉमन करके उधर ले गए, तो x square plus twelve x minus एक सात दो आठ इक्वल टू जीरो। हम लोग का इक्वेशन एक मिला x square plus twelve x minus one seven two eight. अब आप लोग इसको फैक्टराइज कर लीजिए, ठीक है। अब अगर आप लोग इसको फैक्टराइज करते हैं तो ये जो ट्वेल्व है ये आपका फोर्टी एट एक्स और minus thirty three, thirty six x, दो पार्ट में फैक्टराइज कर लीजिए और सिंप्लीफाई कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेम क्वेश्चन था सेवनटीन का, ए बी सी डी सब एक ही जैसा था, ठीक है। अब अगर इसको आप लोग निकाल लीजिएगा यहाँ पर तो बाकी आप लोग सब चीज़ निकाल सकते हैं। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन क्या बोलता है।
क्वेश्चन नंबर 18 बोलता है कि the speed of a boat in still water is 15 kilometre per hour, takes 4 1 by 2 hours to travel 30 kilometer down the stream and back to the starting point. Find the speed of the stream. अब देखो ध्यान से, अगर इस क्वेश्चन को बनाना है तो इसमें आपको ये समझना होगा, जैसे मान लो ये आपका नदी है, इसका स्ट्रीम यानी धारा इधर चल रहा है और ये आपका नाव है, ठीक है। अगर आप इस ओर जा रहे हैं तो धारा के अपोजिट में अगर जा रहे हैं तो अगर मान लीजिए आपका स्पीड एक्स किलोमीटर है और वाई किलोमीटर है इस आपका स्ट्रीम का, ठीक है, एक्स किलोमीटर पर आवर आपका ये है मतलब नाव का स्पीड और इसका है वाई किलोमीटर। तो अगर आप इसके अपोजिट डायरेक्शन में जाएँगे तो एक तो आपका स्पीड क्या होगा, इसके स्पीड से माइनस हो जाएगा, यानी जो नेट स्पीड होगा आपका, नेट स्पीड का अगर हम लोग बात करें तो वो हो जाएगा x minus y kilometre per hour, क्योंकि आप इसके अपोजिट में चल रहे हैं। लेकिन वही अगर मान लीजिए आप इसके साथ चलते हैं, धारा भी इधर जा रहा है और आप भी इधर ही जा रहे हैं, तो आपका स्पीड प्लस हो जाएगा, जो भी धारा है उसका स्पीड, यानी इतना किलोमीटर पर आवर हो जाएगा आप लोग का नेट स्पीड। अगर इस लाइन को आप समझ जाते हैं, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप इजीली बन जाएगा। क्योंकि आप भी देखो ना, आप नदी में अगर कभी भी नहाए होंगे इन केस, तो आपको पता होगा कि नदी में अगर नहाए होंगे तो आ, अगर पानी के उल्टा धारा तरफ आप तैरते हैं तो ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा है, जबकि आप उतना ही हाथ मार रहे हैं। जबकि आपका अगर सीधा धारा में चल रहा है, मतलब जिधर नदी बह रहा है उधर ही अगर आप तैर रहे हैं तो आप बहुत तेज़ी से बहुत दूर जाएंगे, क्योंकि एक तो नदी का स्पीड प्लस आपका स्पीड, इसलिए आपका स्पीड बढ़ जाएगा। अगर ये बात आपको समझ में आ रहा है तो ये क्वेश्चन इजीली समझ में आ जाएगा। तो जैसे देखो, स्पीड ऑफ बोट कितना दिया हुआ है मेरा, question number eighteen A, speed of boat कितना दिया हुआ है, x kilometre per hour in still water. उसके अलावा डिस्टेंस हम लोग का कितना दिया हुआ है, डिस्टेंस दिया हुआ है हम लोगों का, अ, 30 किलोमीटर, ठीक है। अब कहता है कि तुम्हारा जाके वो कितना आने जाने में उसका कितना घंटा का डिफरेंस आ रहा है, वो तो नाइन बाय टू का आ रहा है, यानी फोर वन बाय टू यानी चार दो आठ एक नौ, नाइन बाय टू आवर्स का आ रहा है। तो मान लेते हैं कि स्पीड ऑफ स्ट्रीम जो है मेरा, स्पीड ऑफ स्ट्रीम हम लोग मान के, आ, अच्छा बोट का स्पीड दिया हुआ है, सॉरी बोट का स्पीड ऑलरेडी 15 किलोमीटर दिया हुआ है, तो इसको हम लोग एक्स किलोमीटर मान लेते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा, पहला वाला के लिए जितना टाइम लगा, तो कितना टाइम लगा, डिस्टेंस बाय स्पीड, तो जो धारा के साथ चलेगा वो ज़्यादा आपका, वो क्या करेगा, जो धारा के साथ चलेगा, ठीक है, वो आपका क्या करेगा कि स्पीड जो है उसका ज़्यादा होगा। एक सेकंड जरा सा रुक जाइएगा, हाँ ठीक है, देखो तो जो धारा के साथ चलेगा, ठीक है, उसका टाइमिंग कम होगा और जो धारा के अगेंस्ट चलेगा उसका टाइमिंग ज़्यादा होगा। तो 15 प्लस एक्स यहाँ पर, चूंकि तुम्हारा जाके स्पीड अगर धारा के साथ चल रहा है तो उसका स्पीड कितना होगा, 15 प्लस एक्स ज़्यादा। जस्ट वन मिनट, एक मिनट जरा सा रुक जाइएगा सभी कोई। अच्छा सॉरी, क्वेश्चन में एक्चुअली साथ में चल रहा है, ठीक है, क्वेश्चन में कह रहा है कि दोनों साथ में चल, मतलब टोटल टाइमिंग दिया हुआ है कि उसको नाइन बाय टू आवर लगा, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, किसी को पहले भी लगो किसी को बाद में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये धारा के साथ चलने वाला टाइमिंग और ये हो गया तुम्हारा धारा के अगेंस्ट में चलने वाला टाइम, ठीक है, हम्म, ठीक है। तो आपका ये टाइमिंग हो गया मेरा जो धारा के साथ बह रहा है और ये उसके अगेंस्ट में, दोनों मिला करके कितना के बराबर हो रहा है, नाइन बाय टू। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो ऊपर से थर्टी कॉमन कर लीजिए, तो ये हो गया मेरा one by fifteen plus x plus one by fifteen minus x equal to nine by two. तो तीन से ये तीन बार में, ये दस बार में, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आप चाहें तो कर सकते हैं। तो यहाँ हो जाएगा मेरा fifteen minus x plus fifteen plus x by fifteen का स्क्वायर माइनस एक्स का square equal to two into ten. तो एक्स और एक्स खत्म, thirty by two two five minus x square equal to three by twenty. Cross multiplication six hundred equal to दो सौ पच्चीस गुना तीन कर लीजिए, ठीक है। तो दो सौ पच्चीस गुना तीन करते हैं तो ये हो जाएगा आपका पाँच तिया पंद्रह, पाँच तीन दूना छः एक सात, तीन दूना छः, छः सौ पचहत्तर माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो सबको उठा के इधर ले आइए, तो three x square minus, sorry x कहाँ गया, जस्ट वन मिनट, चलिए x का तो कहीं कोई लफड़ा बचा ही नहीं है, अच्छी बात है। तो plus six hundred minus six seventy five equal to zero, तो three x square minus seventy five equal to zero, तो क्या कॉमन हो रहा है, थ्री कॉमन हो रहा है, तो x square minus one two twenty five equal to zero, तो x square minus twenty five equal to zero, तो ये हो जाएगा x plus five x minus five equal to zero, therefore x equal to मेरा कितना निकलेगा, फाइव किलोमीटर पर आवर। देखिए ये पूरा का पूरा आंसर ही आ गया मेरा डायरेक्ट। हम थोड़ा थोड़ा स्टेप काटे हैं, इतना तो आप लोग समझ ही सकते हैं। यहाँ पर आप लोग का क्या कि थ्री कॉमन करके थ्री उधर ले गए, ये पाँच का स्क्वायर कर देंगे तो A square minus B square, तो A plus B A minus B, मेरा डायरेक्ट आपका आंसर आ रहा है। अब ये जो प्लस वाला था इसका आंसर माइनस में आएगा, तो स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, तो डायरेक्ट हम लोग लिख देंगे x equal to five kilometre. आप लोग इसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा के लिख लीजिएगा एक एक करके, ठीक है। यह है क्वेश्चन नंबर एटीन का ए। अब क्वेश्चन नंबर एटीन का बी। क्वेश्चन नंबर एटीन का अगर बी का बात करें तो कहता है an aeroplane takes forty minute less to fly इतना thirty six hundred kilometre with the wind blowing at thirty kilometre then the time it's take to fly against the same wind, same the actual speed of the aeroplane with there is no wind. अब देखो यहाँ पर तुम्हारा इसका स्पीड निकालने के लिए कर रहा है, तो उम्मीद है यहाँ आप इस क्वेश्चन को भी आप लोग खुद से बना लोगे, एकदम सेम टू सेम है, थोड़ा मेहनत करनी सीखिए आप लोग, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को बना लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन भी सेम टू सेम है, उसमें भी कोई चेंजेस नहीं है, आप लोग खुद से कर लीजिए। उसके बाद ट्वेंटी ये सब जो है ये सब आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में हम बता देंगे, ठीक है। Thank you.